The most among man Braun Strowman WWE में रिटर्न आ चुके हैं। Braun स्ट्रोमैन के रिटर्न आने के बाद wwe फैंस काफी खुश है, क्योंकि wwe फैंस जानते हैं कि Braun स्ट्रोमैन अब चैलेंज करेंगे the tribal chief, head of the table और undisputed WWE universal champion Roman Reigns को, और फिर हमें Braun स्ट्रोमैन और रोमन रेंस का मैच एक बार फिर से देखने को मिल सकता है। लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है कि Braun स्ट्रोमैन रिटर्न तो आ गए, लेकिन किसी को ये समझ में नहीं आ रहा है कि Braun स्ट्रोमैन हील सुपरस्टार बन के रिटर्न आए या फिर फेस सुपरस्टार बन के रिटर्न आए। तो अगर आप लोगों को इस सवालों का जवाब जानना है तो इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिए, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो आइए दोस्तों, अब करते वीडियो को शुरू। सबसे पहले ये जानते हैं कि ये जानना क्यों जरूरी है कि Braun स्ट्रोमैन हील है या फेस। देखिए दोस्तों, अगर Braun स्ट्रोमैन हील सुपरस्टार बन के रिटर्न आए तो उनका चांसेस है कि वो रोमन रेंस को हरा के अनडिस्प्यूटेड चैंपियन बन सकते हैं। तो इसलिए ये जानना बहुत जरूरी है कि Braun स्ट्रोमैन अभी हील सुपरस्टार है या फिर फेस। Braun स्ट्रोमैन के रिटर्न आने के बाद ऐसा लग रहा था कि शायद Braun स्ट्रोमैन फेस सुपरस्टार बन के रिटर्न आए, क्योंकि उन्होंने आते के साथ चैड गेबल जो कि हील सुपरस्टार है उन्हें चैलेंज कर दिया और उनके ऊपर अटैक किया। लेकिन तभी कुछ ही देर के बाद ये सपना टूट गया कि Braun स्ट्रोमैन हील सुपरस्टार है, क्योंकि Braun स्ट्रोमैन ने face superstar the Street Profit और the new day के ऊपर भी अटैक कर दिया और उन्हें भी बहुत मारा। और अगर आप लोग Braun स्ट्रोमैन के फेस का रिएक्शन देखेंगे तो ये देख के समझ में आ रहा है कि शायद Braun स्ट्रोमैन हील सुपरस्टार है। लेकिन उसके बाद Braun स्ट्रोमैन ने जैसे wwe फैंस की तरफ रिएक्ट किया, उससे फिर सब कोई कंफ्यूज हो गए कि Braun स्ट्रोमैन हील सुपरस्टार है या फिर फेस। मैं आपको बताता हूं। देखिए दोस्तों, Braun स्ट्रोमैन ना तो हील सुपरस्टार है ना ही फेस। Braun स्ट्रोमैन अब एंटी हीरो बन के रिटर्न आए। अब आप लोग बोलेंगे कि एंटी हीरो क्या होता है, तो मैं आपको बताता हूं। एंटी हीरो वो होता है जो फेस सुपरस्टार और हील सुपरस्टार के बीच में हो, यानी कि वो हील की सुपरस्टार को भी मार सकता है और फेस सुपरस्टार को भी मार सकता है, जो कि कभी भी कुछ भी कर सकता है। Braun स्ट्रोमैन अब एंटी हीरो सुपरस्टार बन चुके हैं, जैसे कि एक टाइम पे ब्रॉक लेसनर और स्टोन कोल्ड स्टीव ऑस्टिन थे। एंटी हीरो सुपरस्टार काफी अच्छा मैचेस देते हैं और उनके मैचेस को कोई प्रिडिक्ट नहीं कर सकता कि इस मैच में क्या होगा, क्या ये सुपरस्टार जीतेगा या फिर हारेगा। Braun स्ट्रोमैन को एंटी हीरो बनाने का प्लान ट्रिपल एच का है। ट्रिपल एच चाहते हैं कि Braun स्ट्रोमैन एंटी हीरो बन के wwe में रिटर्न आए और उसके बाद Braun स्ट्रोमैन जब रोमन रेंस को चैलेंज करे तो किसी को ये समझ में नहीं आए कि क्या Braun स्ट्रोमैन रोमन रेंस को हरा सकते हैं या नहीं। ट्रिपल एच का ये प्लान काफी औसम है, क्योंकि जब एक एंटी हीरो रोमन रेंस से टकराएगा तो इन दोनों का मैच काफी अच्छा जाएगा और इन दोनों के प्रोमोज भी काफी अच्छे कट होंगे। तो दोस्तों, आप लोग भी कमेंट में जरूर बताइए कि आप लोग क्या चाहते हैं, क्या Braun स्ट्रोमैन एंटी हीरो बन के रोमन रेंस का सामना करे या फिर फेस और हील बन के। कमेंट में ये भी जरूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तब तक के लिए thank you and good bye.